हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज देखिए हमें दूसरी रुमाल का बॉर्डर बनाएंगे और ये ऐसे शेडेड वाला धागा था, ये इस तरह से, ये देखिए इस तरह से। तो इसको बनाने के लिए मैंने एक वाइट रुमाल पे बनाया है और ये मैंने दूसरी रुमाल पे आपको दिखाने के लिए इसका ये बॉर्डर बना के रख रखा है और इसको हम बनाएंगे इस धागे से। और ये देखिए एक नई चीज़ अच्छी पता चली, जब भी आप धागा रखें तो इसके सिरे को सेलो टेप से ऐसे चिपका के रखें ऐसे, तो ये एक दूसरे से उलझेंगे नहीं, रील खुल के उलझेगी नहीं। तो ये एक नई चीज़ अच्छी लगी, तो इसको भी हम भी ट्राई कर सकते हैं। इसका धागा वही वाला है जो मैंने आपसे वीडियो शेयर की थी, जो मंगाया था ऑनलाइन, वही धागा है। और ये देखिए इसकी थिकनेस ऐसी है और ये रेशम नहीं है, कॉटन थ्रेड ही है, लेकिन पतला है, इस तरह की रील में आता है। तो इसको सबसे पहले हम स्लिप not बना लेंगे। आप लोग घर पे रहिएगा, मास्क ज़रूर लगा के रखिएगा, जैसा हम सभी जानते हैं। और प्लीज़ आप लोग चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक ज़रूर किया करिए, उसमें कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना पड़ता। ये देखिए, ये सबसे पहले ये हमने मोड़ रखा है, तो आप चाहें तो इस जगह से भी मोड़ इंसर्ट करके हुक में छेद कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा मोटा हो जाता है। तो ये, और ये मैंने तुरपन किया हुआ है, नॉर्मल जैसे घर में करते हैं। तो ये साइड से नीचे जहाँ हमारा बॉर्डर ख़त्म हो रहा है उस जगह हुक को ऐसे इंसर्ट करेंगे और अपने धागे और हाथ के हिसाब से आप हुक लीजिएगा। ये देखिए ये पतला हुक है, ये जो बनाया था इसको ले लेंगे। इसमें जैसे भी आप धागा अटैच करते हैं वैसे अटैच कर लीजिए। फिर ये निकालेंगे और ये इस तरह से, ठीक है। फिर दो चेन लेंगे, इसमें एक साथ नहीं बना के रखना है, साथ साथ बनाते जाना। देखिए दो चेन लिया और यहाँ तक ये चेन आ रही है, तो इसे यहाँ फिर से ये इंसर्ट करके एक सिंगल क्रोशिया से बना लिया। फिर दो चेन लेंगे, एक और एक ये दो। ये जो हैंकीज हम बना रहे हैं ये आपको अच्छी लग रही है ना, बताइएगा ज़रूर लिख के। दो चेन लिया और फिर उसके बाद ये जैसे ये देख, ऐसे करके देख लिया बराबर दूरी पे, और ऐसे हुक को घुसाया कपड़े में और ये इस तरह से सिंगल क्रोशिया, इस तरह से पांच बनाएंगे। देखिए तीन बन गई हमारी, एक दो, दो चेन सिंगल क्रोशिया, बहुत कसेंगे नहीं, नहीं तो ये बॉर्डर मुड़ जाता है। तो ये चार हो गई, एक और बना लेंगे, दो चेन। एक बार किसी किसी डिज़ाइन में होता है कि ये बॉर्डर वाला पोर्शन हम इकट्ठे बना के चारों तरफ रख लेते हैं। इसमें साथ के साथ ये फ्लावर जो है, ये देखिए, ये फ्लावर ये इस तरह से ये साथ के साथ हम बनाते जाएंगे। गर्मी बहुत पड़ रही है तो घर में बैठ के अपनी हॉबी को बन पूरा कर सकते हैं। देखिए पाँच हो गए, एक दो तीन चार पाँच। अब पाँच बनाने के बाद यहाँ पे हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और इसको ऐसे टर्न कर लेंगे। फिर ठीक ये एक जो ती, दो चेन की स्पेस है इसको छोड़ के एक चेन, दो चेन, पहला वाला दो चेन का स्पेस छोड़ के सेकंड वाले दो चेन के स्पेस में हमें चार, पहले एक दो तीन, ये चार, चार डबल क्रोशिया मैंने बना ली। फिर उसके बाद एक और एक ये दो, दो चेन बनाई। अगर आपका धागा रेशम का है, पतला है, तो आप बीच में यहाँ पे तीन चेन भी ले सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सही सा है तो मैंने दो चेन ली है। फिर उसी स्पेस में जहाँ पहले चार डबल क्रोशिया बनाई थी उसी में चार और बना लेंगे, मतलब आठ डबल क्रोशिया बनानी है। दो बच, चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद दो चेन और फिर उसी में हमें चार डबल क्रोशिया बनानी है। तीन हुई है और एक और ये चार, तो ये टोटल आठ डबल क्रोशिया हो गई। उसके बाद फिर हमें क्या करना है, एक दो तीन, और इस वाले को छोड़ के जो डबल क्रोशिया बनाई है उसके जस्ट बाद वाली सिंगल क्रोशिया छोड़ के नेक्स्ट वाली सिंगल क्रोशिया के में सिंगल क्रोशिया के अंदर से ही हुक इंसर्ट करके एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर उसके बाद दो चेन, यहाँ पे तीन चेन बनाई थी, यहाँ पे दो चेन, और ये जो हमारी पहली वाली सिंगल क्रोशिया थी, ये देखिए जो सबसे पहले हमने बनाई थी, उसके टॉप में इंसर्ट करके सिंगल क्रोशिया, ठीक है, ये इस तरह से दिखेगा। फिर अब यहाँ से ऐसे पलट लेंगे, कोई चेन नहीं लेनी है हमें। और पलटने के बाद ये जो है, ये तीन चेन स्पेस जो है, इसमें हमने सात डबल क्रोशिया बनानी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, ये सात, ये सात डबल क्रोशिया बन गई। उसके बाद जो ये हमने आठ डबल क्रोशिया बनाई थी और इसके बीच में ये दो चेन का जो स्पेस था, इसके अंदर हमें डबल क्रोशिया बनानी है। कितनी, अभी हम देखते हैं। ये देखिए एक डबल क्रोशिया, फिर उसके बाद हम यहाँ पे चार चेन लेंगे, एक दो तीन चार। और जो पहली चेन थी ना, उसके जो सबसे स्टार्टिंग में हमने चेन बनाई थी, उसके अंदर ऐसे हुक पीकॉट बनाना है, वो कंगूरे से जो छोटे छोटे बनते हैं, ये इस तरह से, और ये स्लिप स्टिच से इसे हम ज्वाइन कर देंगे। तो ये देखिए हम क्या चीज़ बना रहे थे, हम ये बना रहे हैं, जो ये छोटे छोटे से आपको दिख रहे होंगे ये कंगूरे से, वो बना रहे हैं। ये देखिए बन गया। फिर उसके बाद इसी में सेम टू चेन स्पेस में एक double crochet, second double crochet, फिर दो तीन चार, चार चेन बनाई। और जहाँ से ये चार चेन बनानी स्टार्ट की थी, इसके बिल्कुल स्टार्टिंग बेस में ये देखिए दो धागे ऐसे लिए और इसमें से ये इस तरह से, तो ये दूसरा पीकॉट बन गया। फिर तीन, तीसरी डबल क्रोशिया, दो तीन चार, और ये देखिए जो चार डबल क्रोशिया बनाई, इसके बिल्कुल जो हमने स्टार्टिंग में शुरू किया था, इसके ये दो धागे दिख रहे हैं, दो धागे लिए और इसको ये फिर उसी सेम स्पेस में, ये मैंने गलत स्पेस में बनाया, ये ये देखिए ये जो आठ डबल क्रोशिया बनाई थी, इसके बीच में जो दो चेन ली थी उस स्पेस में हमें बनाना है और पांच डबल क्रोशिया बनानी है। एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद ये पीकॉट्स बनाने हैं, कैसे ये मैंने भी बताए थे आपको। देखिए ऐसे लिया, उसी स्पेस में हुक को इंसर्ट किया और ये डबल क्रोशिया बनाई। डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक दो तीन चार, चार चेन बनाई और जो ये चार चेन की सबसे स्टार्टिंग पॉइंट था वहाँ से ये दो ये ये देखिए इस तरह से दो स्ट्रिंग उठाए और ऐसे धागा लिया और ये सिंगल क्रोशिया बना दी। और फिर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, और डबल क्रोशिया कितनी हुई? एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशिया उस दो चेन वाले स्पेस में बनानी है और चार चेन से ये ऊपर पीकॉट्स बनाने हैं, कंगूरे बनाने हैं। फिर उसके बाद जब पांच डबल क्रोशिया हो जाएंगी तो ये जो या ये वाला चेन स्पेस है, जब हमने ये वाले बना रहे थे फर्स्ट राउंड, तो तीन चेन लेके जहां हम टर्न हुए थे, तो इस तीन चेन स्पेस में हम फिर से सात डबल क्रोशिया बना देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये लास्ट सात। अब उसके बाद जब ये बन जाएगा तो हम फिर इसको इस तरह से देखेंगे, ये यहाँ तक आ रहा है, तो उसके बाद यहाँ पे हुक को इंसर्ट करेंगे कपड़े में, ये इस जगह पे, और ऐसे निकालेंगे और सिंगल क्रोशिया बना देंगे। ठीक है, तो हमारा एक फ्लावर ये बन के देखिए तैयार हो गया। इसको आप दुपट्टे के उसमें भी बना सकते हैं और कहीं भी गले पे, नेक पे, ब्लाउज़ के नेक पे, कुर्ते के नेक पे और हैंकीज़ में तो ये अच्छा लगता ही है। तो इसको आप बना के देखते हैं। अब हम एक फूल मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ। और फ्रेंड आप लाइक प्लीज़ किया करिए, क्योंकि जब तक आप जितने ज़्यादा लाइक होते हैं यूट्यूब उसे ही प्रमोट करता है। आप इस देखिएगा सोच के इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर और लाइक्स बिल्कुल भी नहीं आते, तो आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बहुत से लोग बोलते हैं कि दिखाई ही नहीं देता सब्सक्राइब, तो प्लीज़ जब तक आप लाइक नहीं करेंगे वो दिखाई चैनल नहीं देगा। तो प्लीज़ जितना ज़्यादा लाइक हो सके उतना ज़्यादा करें। और एक फ्लावर बनाने के बाद फिर सेम वही प्रोसेस करना है, दो चेन लेनी है और इसे कपड़े में इंसर्ट करके सिंगल क्रोशिया बना लेनी है। इसी तरह से चार बनानी है। एक तो हमने ये बना लिया था, हमें चार बनानी है, तो मैं चार बना लेती हूँ, दो सिंगल, दो चेन, एक सिंगल क्रोशिया। ये देखिए चार सिंगल क्रोशिया, ये देखिए एक तो हमने यहाँ ये अटैच किया था, उसके बाद एक दो तीन चार, चार सिंगल क्रोशिया बना ली और बीच में ये दो चेन लिया। अब यहाँ से आप देख लीजिए तीन चेन लेनी है, एक, दो और ये तीन। और इस तरह से अपनी हैंकी या जो भी आप बना रहे हैं उसको टर्न करेंगे। ये फर्स्ट वाला स्पेस छोड़ के सेकंड वाले स्पेस में हमें चार सिंगल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया बनानी है। तो चलिए चार डबल क्रोशिया बना लेते हैं। धागे को ऐसे लेंगे, फर्स्ट ये स्पेस दो चेन का छोड़ के सेकंड वाले दो चेन स्पेस में हमें चार डबल क्रोशिया बनानी है। ए, एक, दो, तीन और ये चार। चार बनाने के बाद बीच में दो चेन लेंगे और फिर इसी स्पेस में चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो दो चेन हमने ले ली और फिर चार डबल क्रोशिया बना के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये आठ डबल क्रोशिया हो गई, चार बनाया, दो चेन, चार बनाया। फिर उसके बाद हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो, तीन। और ये जस्ट बाद वाले सिंगल क्रोशिया छोड़ के ये वाले सिंगल क्रोशिया में इसके टॉप में हमें हुक को इंसर्ट किया और एक सिंगल क्रोशिया फिर से बना दी उसी के ऊपर। अभी तीन चेन बनाया था, अब इसके बाद हमें दो चेन बनानी है। और जहाँ पे हमने ये अटैच किया था इस वाली सिंगल क्रोशिया के टॉप पे एक सिंगल क्रोशिया फिर बना देनी है। फिर हमें पीस को इस तरह से टर्न कर लेना है और जो ये तीन चेन वाली ये ये स्पेस है इसमें हमें सात डबल क्रोशिया बनानी है। एक जो ये वाला, ये देखिए सात डबल क्रोशिया बनानी है। तो सात डबल को इस तरह से सात डबल क्रोशिया हम बना लेते हैं। ये देखिए सात डबल क्रोशिया मैंने ये बना ली। अब इसके बाद कोई चेन नहीं लेनी है और ये जो बीच की चेन स्पेस है, ये दो चेन का स्पेस है, इसके अंदर हमें पांच डबल क्रोशिया बनानी है। लेकिन साथ ही साथ हमें उसकी टॉप पे ये इस तरह से पीकॉट्स भी बनाने हैं, मतलब कंगूरे बनाने हैं। तो पहले एक डबल क्रोशिया बनानी है इस तरह से और फिर उसके बाद चार चेन, एक दो तीन और ये चार। और जो ये चार चेन बनाई है इसकी बिल्कुल टॉप जो नीचे फर्स्ट वाली चेन है उसकी बेस में इस तरह से हुक को इंसर्ट करके फंस जाता है। तो ध्यान रखें कि बीच से धागे को प्रॉपर उठाएं। ये देखिए इस तरह से दो उठाए और एक सिंगल क्रोशिया बनाई और फिर उसी दो चेन के स्पेस में एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरह से हमें पांच डबल क्रोशिया बनानी है और उसके ऊपर इस तरह से चार चेन बना के एक, दो, तीन, दो, तीन और ये चार। और बिल्कुल फर्स्ट वाली में जहाँ से हमने स्टार्ट की थी ये चार चेन, उसके बेस में ये हुए दो हुक उठा, धागे उठा लेंगे और एक सिंगल क्रोशिया बना, ये पीकॉट बन गया। और फिर उसी दो चेन स्पेस में हम पांच डबल क्रोशिया और ऊपर पांच पीकॉट्स बना लेंगे, जैसे ये बनाए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये पांच डबल क्रोशिया। तो मैं बना के दिखाती हूँ। ठीक है, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच बन गए। अब ये जो दो चेन की स्पेस थी यहाँ वाली तीन चेन स्पेस, इसमें हमें जैसे इधर हमने सात डबल क्रोशिया बनाए थे, इधर भी सात डबल क्रोशिया बना लेंगे इस चेन स्पेस में, एक ही स्पेस में। एक, दो, मैं दो बना लिए और बाकी बना के आपको दिखाती हूँ। सात चेन बन, डबल क्रोशिया बन गई। अब इसको इस तरह से झुका के देख लेंगे, इस जगह पे आ रहा है तो यहाँ पे हुक को ये कपड़े में ऐसे इंसर्ट करेंगे और धागे निकाल के और सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो ये यहाँ पे अटैच हो गया। तो ये देखिए हमारा ब्यूटीफुल सा फ्लावर लेस पैटर्न बनके तैयार होगा। I hope आप लोग को अच्छा लगेगा। इससे पहले भी मैंने जो जो बनाए, देखिए सेम स्टिचेस हैं, सिर्फ धागे की वजह से ये रेशम का है, ये कॉटन है, तो ये इसमें कितना फ़र्क दिख रहा होगा आपको। ये थोड़ा छोटा दिख रहा है, ये बड़ा बड़ा दिख रहा है। तो आप इसको बना के ट्राई कीजिए जहाँ आपकी ज़रूरत हो उस हिसाब से। और प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि आपको ये जो रुमाल के पैटर्न्स हम बना रहे हैं ये कैसे लग रहे हैं। और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए। जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है वो भी लाइक बटन क्लिक किया करें और प्लीज़ देख के बताएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखिए नेक्स्ट में हम क्या बनाते हैं। तो एंजॉय क्रोचेटिंग। Thank you.